क्या आप जानते हैं otp kya hai? OTP मीनिंग इन हिंदी नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं, क्योंकि आज मैं आपके साथ otp से जुड़ी पूरी जानकारी शेयर करूंगा। आज के समय में ऑनलाइन सर्विसेज बड़ी ही तेजी के साथ ग्रो कर रही हैं। हम भी अधिकतर अपने सभी काम घर बैठे ऑनलाइन ही पूरे करते हैं, जैसे mobile recharge, electricity bill payment, internet banking, online shopping, online transaction इत्यादि। ऐसे में सर्विस प्रोवाइडर्स की पहली जिम्मेदारी अपने कस्टमर्स को उनके पर्सनल डेटा और अकाउंट की सिक्योरिटी और सेफ्टी प्रदान करने की होती है। इसी जिम्मेदारी को बखूबी निभाने के लिए otp की शुरुआत की गई। जब भी हम अपने मोबाइल या कंप्यूटर पर ऑनलाइन पेमेंट सर्विसेज का इस्तेमाल करते हैं या किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे फेसबुक, व्हाट्सएप इत्यादि पर अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं तो आपके फ़ोन पर वेरिफिकेशन के लिए एक कोड आता है। इसी कोड को otp के नाम से जाना जाता है। आज के इस वीडियो में आप जानेंगे otp का मतलब क्या होता है और इसे क्यों इस्तेमाल किया जाता है के बारे में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं otp kya hai से जुड़ी पूरी जानकारी हिंदी में। otp का मतलब होता है वन टाइम पासवर्ड, जिसे वन टाइम पिन या डायनामिक पासवर्ड के नाम से भी जाना जाता है। यह किसी कंप्यूटर या डिजिटल डिवाइस के लिए वो पासवर्ड होता है जिसे केवल एक सेशन या एक ट्रांजैक्शन के लिए एक ही बार इस्तेमाल किया जाता है। otp या वन टाइम पासवर्ड चार या छह डिजिट्स का एक सिक्योरिटी कोड होता है। उदाहरण के लिए जब आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं या किसी ई कॉमर्स वेबसाइट पर ऑनलाइन खरीदारी करते हैं, तब बैंकिंग डिटेल्स भरने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर बैंक की तरफ से एसएमएस के जरिए एक सिक्योरिटी कोड प्राप्त होता है। इसी सिक्योरिटी कोड को otp कहा जाता है। इस otp का इस्तेमाल किसी एक सेशन या ट्रांजैक्शन के लिए केवल एक ही बार किया जा सकता है, यानी कि एक बार इस्तेमाल के बाद इस कोड को दोबारा इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इसलिए आपको नए सेशन या ट्रांजैक्शन को पूरा करने के लिए एक नए otp की आवश्यकता होगी। तो अब आपको समझ गए होंगे कि otp kya hota hai और इसका इस्तेमाल क्यों करते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो यूजफुल लगा तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए।